हेलो साथियों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी लोग। एक और फरमान बिहार की तरफ से जारी हो चुका है और जैसा कि आपको मालूम है कि बिहार से जो फरमान आजकल जारी हो रहे हैं वो सिर्फ पेपर पोस्टपोन के हो रहे हैं। कभी किसी एग्जाम में डेट आती है, कभी किसी में नहीं आती है। एक और इन्होंने यहाँ पर देखिएगा, राज्य में जो STET और डीएलएड की परीक्षा 18 जून को होनी थी उसको भी बकरीद को लेकर स्थगित कर दी गई है। क्या जब ये शेड्यूल बना रहे थे तो इनको मालूम नहीं था कि 18 तारीख को बकरीद पड़ेगी? बच्चों के साथ में लगातार ये खिलवाड़ हो जा रहा है, चाहे हम इस एग्जाम की बात करें या चाहे हम बीपीएससी के एग्जाम की बात करें। आपका बीपीएससी ट्री थ्री पॉइंट ओ का एग्जाम तो मार्च से लगातार जो है वो पोस्टपोन ही चल रहा है। अभी डेट उसकी 19 जुलाई है, अब ये भी नहीं पता कि होगा नहीं होगा। तो बच्चों के साथ लगातार इस तरह के खिलवाड़ जो है वो बिहार सरकार करते जा रही है। पता नहीं कब ये उनका खिलवाड़ रुकेगा। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा DElEd phase face to face के सत्र 2023-25 के प्रथम वर्ष की परीक्षा 18 जून से 25 जून तक निर्धारित है। इसी क्रम में 17 जून को बकरीद के मद्देनजर अभ्यर्थियों के हितों में डीएलएड के प्रथम दिन की परीक्षा अर्थात 18 जून को जो आप लोगों की क्या कहते हैं परीक्षा है वो स्थगित कर दी गई है। डीएलएड की भी और bstet की भी आप लोगों की जो परीक्षा है वो स्थगित कर दी गई है। ये सूचना आप लोगों तक पहुंचा दी गई है। इसमें जैसे ही कोई अपडेट आएगा इस एग्जाम को लेकर के तो वो आप लोगों को तुरंत दे दिया जाएगा। लेकिन बिहार सरकार लगातार इस तरह के जो काम है वो पिछले कुछ महीने से, 3-4 महीने से तो लगातार कर रही है। इस पर कुछ ना कुछ आवाज़ उठाने की ज़रूरत है। अब देखिएगा इस पर क्या होता है। Teachers Adda की पूरी टीम एक साथ बैठेगी और फिर इस पर कहीं ना कहीं मंथन करेंगे कि इसमें क्या चीज़ें हम कर सकते हैं जो बच्चों के हितों में हो, या फिर जो बिहार सरकार है या फिर जो एग्जाम अथॉरिटी है हमारी जो एग्जाम कंडक्ट करा रही है तो उनको थोड़ा सा रेस्पॉन्सिबल होकर शेड्यूल बनाए, इस तरह की चीज़ें बार बार ना हो। तो प्यारे साथियों मिलते हैं। बाकी अगर आपका कोई डाउट है किसी तरह का तो नीचे कमेंट सेक्शन है, वहां पर आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, जहां पर आपको आपकी बातों का रिप्लाई मिल जाएगा। जय हिंद, जय भारत प्यारे साथियों।